अगलेश यादो को 2022 में मुख्य मंत्री बनाना है यह हमसे पूछी हम आपको बताएंगे उसका दर्ड मनीज गुपता भाई के साथ समाजवादी पारिटी का एक एक कारकरता और लाल रंकी टोपी दिखाई पड़ी तो आवाज उत्तर पदेश तक गूजी और मनीज गुप्ता को इंसाफ मिला उसकी पत्नी को नोकरी मिली और मुअबजे का पैसा मिला ये समाजवादियों की देन है ये समाजवादी की लाल टोपी की देन है जिन किसानों को कुछ दिन पहले ये खालिस्तानी और आतंगवादी बताने का प्रयास कर रहे थे आज कैसे ही उस बिलको वापस ले लिया मैं तो ये नहीं समझ पा रहा हूँ महोदे आपके माध्यम से इस देश से पूछना चाहता हूँ कि जिस तरीके से किसानों का काला कानूं वापस लिया गया तो वो ये किसानों का वापस लिया गया या खालिस्तानी और आतंगवादियों का वापस लिया ये दोहरी चरित की मानसिक्ता वाली सरकार है और वैपारी समाज का हित कभी भी नहीं हो सकता वैपारी किसान भी वैपारी है जो धान उगाता है चावल गिहूं उगाता है और तमाम ऐसी फसलों को अपने खेद में पैदावार करता है और मार्केट में लाकर बेशता है कि वो भी वैपारी की सब्सक्राइब में आता है जनपद आगमन पर जिस प्रकार से समाजवादी वैपार सभा की तमाम इकाईयों ने गुसाई गंज बजार में मया बजार में यादो नगर्प में कटहरी में अकबरपुर में टांडा में सद्दरपुर में जिस तरीके से बढ़ चटकर समाजवादी पाल्टी के निताओं और समाजवादी पाल्टी के जिलाध्यच समाजवादी पाल्टी के महासचू मुझी वहमत सोनू साहब और वरिश नेता जंग बहादुर भाई ने जिस तरीके से मान सम्मान और प्यार दुलार देने का काम किया है मैं जीवन भरिसका रिणी रहूंगा आप विस्वास नह और समाजवादी पाल्टी के सम्मान में कोई चूक होने नहीं दूंगा